हेलो एंड welcome friends क्या सीएसवी फ़ाइल का नाम पहले ही दिया जा सकता है? कई बार ऐसा कोड आ जाता है कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे आ, मैंने जो बताया है उसमें सीएसवी फ़ाइल का नाम हम इंपोर्ट सीएसवी लिख करके और जो भी हम वेरिएबल के अंदर लिस्ट को या सीएसवी फ़ाइल को स्टोर करना चाहते हैं वो पहले दे देते हैं। जैसे डाटा देते हैं फिर स्क्वायर ब्रैकेट ओपन करते हैं फिर नीचे आकर के सीएसवी फ़ाइल का नाम देते हैं। तो क्या सीएसवी फ़ाइल का नाम ऊपर देना पॉसिबल है? और अगर है तो आखिरकार कैसे है और कैसे इसको करेंगे, आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, ठीक है? तो चलिए आइए देर ना करते हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको एकदम क्लियरली समझा देते हैं कि ये कैसे होगा, ठीक है? तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है वीएस कोड ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे वीएस कोड टाइप करता हूँ तो ये आ गया हमारा वीएस कोड। पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, नहीं इंस्टॉल किया है, फ्री में जाके इसका कम्युनिटी एडिशन इंस्टॉल कर सकते हैं आप, कम्युनिटी एडिशन, ठीक है? तो यहाँ पर आ गए हैं। अब यहाँ पर आकर के आपको क्या करना है, इंपोर्ट सीएसवी, ठीक है? ये हो गया इंपोर्ट सीएसवी और इंपोर्ट सीएसवी लिखने के बाद आप एंटर करिएगा और यहाँ पर आप चाहे तो फ़ाइल का नेम दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ पे टाइप कर देते हैं file name, F I L E, sorry F I L E file name कर देते हैं डायरेक्टली बिना गैप के, तो ये हो गया फ़ाइल नेम। और इज इक्वल टू इसको क्या नाम दे देते हैं, सपोज़ कीजिए छोटी सी फ़ाइल है, चलिए स्मॉल ही नाम दे देते हैं, स्मॉल डॉट सीएसवी। अब ये डॉट सीएसवी क्या बताता है कि ये एक किस तरह की फ़ाइल है, सीएसवी फ़ाइल है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूं कमेंट में dot CSV, dot CSV indicates this file is a CSV file. ये हो गया। अब एंटर करते हैं। अब यानी हमने फ़ाइल का नेम दे दिया है। अब क्या करना है, अब यहाँ पर हम एक डाटा नाम से बना लेते हैं, किसी भी नाम से चाहे तो बना सकते हैं, ये कोई जरूरी नहीं है कि डाटा ही के नाम से बनाए। चलिए हम डाटा के नाम से बना लेते हैं, डाटा इज इक्वल टू, और यहाँ पर अब सीएसवी फ़ाइल आएगी। तो सीएसवी फ़ाइल आएगी तो कैसे आएगी, तो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट ओपन करना पड़ेगा, फिर यहाँ पर आएँगे और यहाँ पर एक और स्क्वायर ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम एक काम करते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं नेम, एन ए एम ई, ठीक है। ये हो गया नेम, और नेम क्या होगा, इसे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा या डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रखेंगे। चलिए सिंगल इन्वर्टेड कॉमा ही लगा लेते हैं, डबल इन्वर्टेड कॉमा भी अलाउ है, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा भी अलाउ है, कोई दिक्कत नहीं है। आप डबल लगाइए, डबल लगा सकते हैं आप अगर चाहें तो, और सिंगल चाहें तो सिंगल भी लगा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एज they देते हैं, दूसरा वाला क्या दे देते हैं, फील्ड एज they देते हैं, ठीक है। एज देने के बाद यहाँ पर दे देते हैं क्लास, ठीक है। तो यहाँ पे कर देते हैं सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में class C L A double S, ठीक है। तो ये तीन फील्ड हमने दे दिए। तीन फील्ड देने के बाद आप एंटर करके नीचे आइए। अब यहाँ पर हमें उन बच्चों के नाम देने हैं, जैसे नेम में हो गया आर ए एम राम, ये बंद कर दिया, फिर कॉमा लगा दिया, कॉमा लगाने के बाद इनकी एज है ट्वेंटी। अच्छा, इंटीजर में कोई भी सिंगल इन्वर्टेड कॉमा या डबल इन्वर्टेड कॉमा नहीं रहेगा, ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और ये कहाँ के आ, किस क्लास में पढ़ने वाले हैं, तो ये हो गया ट्वेल्व, ठीक है। तो इसमें भी आपको कोई ना तो सिंगल इन्वर्टेड कॉमा देना ना तो डबल इन्वर्टेड कॉमा। हाँ, एक बात का ध्यान ज़रूर दीजिएगा, नहीं तो बहुत बड़ी गलती हो जाएगी। यहाँ पर हर बार कॉमा देते चलिएगा, ये कॉमा हो गया, यहाँ पर कॉमा हो गया, ठीक है। चूँकि इसका नाम है नाम ही है कॉमा सेपरेटेड वैल्यू, तो कॉमा नहीं देंगे तो ये कैसे काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कॉमा दे दिया और फिर यहाँ पर एंटर करते हैं, फिर यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं, अगला नाम लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं श्याम, फिर इनकी एज आएगी तो इनकी एज डाल दीजिएगा, ठीक है। कॉमा लगाइए, इनकी एज है 22, क्लास कौन सा 11 है, फिर कॉमा लगा दीजिए, ठीक है। फिर एंटर कीजिए, फिर यहाँ पर अगला नाम है राजीव, ये भी दे दिया, और फिर कॉमा लगाइए और कॉमा लगा के इनकी एज आएगी 21, फिर कॉमा लगाइए और फिर ये किस क्लास के हैं, ये ट्वेल्थ के हैं। इस तरीके से आप सीएसवी फ़ाइल बना सकते हैं, ठीक है। इसमें और भी ऐड कर सकते हैं आप नीचे चाहे तो, ठीक है। यहाँ पे कर देते हैं सुमित, सिंगल कॉमा के अंदर लिख देते हैं सुमित, तो ये हो गया सुमित, फिर कॉमा लगा दीजिए, कॉमा लगा करके इनकी एज डाल दीजिए और एज डाल के इनकी क्लास डाल दीजिए, ये हो गया। और भी बढ़ा सकते हैं आप इसको, जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं। नीचे आइएगा, ये तो आपकी मर्जी है कितना आप इसको बढ़ा के ले जाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आएँगे तो ये आएगा, फिर अगला नाम यहाँ पे कर देते हैं राहुल, ये हो गया राहुल, और फिर यहाँ पे कॉमा लगाइएगा, कॉमा लगा के इनकी एज 22 कॉमा क्लास 11 ये दे दिया और इसको बंद कर दिया। अब ये काम हो गया, इतना ही देना है, इससे ज्यादा नहीं देना है। आप चाहे तो दे भी सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो देना चाहे तो दीजिए, नहीं देना चाहे तो ना दीजिए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सीएसवी फ़ाइल को राइट करवाएँगे। तो यहाँ राइट सीएसवी फ़ाइल लिख देता हूँ, कमेंट कर देता हूँ ताकि आपको पता चलता रहेगा कि यहाँ पे सीएसवी फ़ाइल को हम क्या करने जा रहे हैं, राइट करवाने जा रहे हैं। तो देखिएगा डब्ल्यू आर I T E होता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब क्या करना है, अब यहाँ से एक काम ये करना है कि यहाँ पर एक फंक्शन यूज करना है विथ ओपन। अब विथ ओपन ही क्यों, क्यों ओपन नहीं, ओपन भी एक फंक्शन है और विथ ओपन भी एक फंक्शन है, तो क्यों हम विथ ओपन ही लिख रहे हैं, क्योंकि हम क्लोज नहीं करना चाहते लास्ट में। अगर विथ ओपन लिखेंगे ना तो इसे क्लोज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर आपको फाइल का नेम देना है, तो जो भी फाइल का नेम हो वो यहाँ पर आप दे सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर फाइल नेम ही हमने दिया है, फाइल का नेम क्या दिया है, फाइल नेम। तो बस हमको यही देना है, तो हम इसी को क्या करते हैं, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर ला करके पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो काम हमारा हो जाएगा। तो ये पेस्ट कर दिया, फाइल नेम यहाँ लिख ही दिया है हमने, कॉपी करके पेस्ट कर दिया मतलब लिख दिया। फिर यहाँ पर इसे हम राइट की परमिशन देंगे, तो राइट की परमिशन देने का मतलब यहाँ पे डब्ल्यू लिखना पड़ेगा, ठीक है। मैंने बताया था ना, डब्ल्यू बी लिखेंगे तो बाइनरी फाइल में राइट होगा, और अगर डब्ल्यू लिखेंगे तो क्या होगा, सीएसवी फ़ाइल में राइट होगा। तो हमें फिलहाल सीएसवी फ़ाइल ही क्रिएट कर रहे हैं, तो ये हमारा सीएसवी फ़ाइल हो गया, ठीक है। CSV file comma separated value होता है और binary file human readable format में नहीं होती है, वो मशीन रीडेबल फॉर्मेट होती है, ठीक है ना। तो ये हो गया। अब क्या करना है, अब यहाँ पर आप जो है यहाँ पे लिख देते हैं न्यू लाइन। अब ये एक न्यू लाइन लिखने से क्या होगा कि इस तरीके से कर देते हैं तो ये नई लाइन में चले चला जाएगा अपने आप, ठीक है। और इसको एक नाम दे देते हैं, क्या नाम दे देते हैं, एज फ़ाइल फ़ाइल ही दे देते हैं, कुछ भी दे सकते हैं आप, आपकी जो मर्ज़ी, लेकिन जिस जो नाम देंगे उसी नाम से एक्सेस भी करेंगे, ये याद रखिएगा, ठीक है। और अब यहाँ पर यही सेम जो यहाँ पे लिखा हुआ है writer W R I T E R, ये लिखा हुआ आ रहा है, ये सजेस्ट भी हमें कर देता है, तो ये आपको टाइप कर देना है, ठीक है, ये आपको टाइप कर देना है, ध्यान से देख लीजिए, ये आपको टाइप कर देना है। फिर एक चीज और ध्यान देना है आपको, नीचे आइएगा तो यहाँ पर राइटर डॉट लिखना है, राइटर डॉट, राइटर डॉट, ये डॉट लगाइएगा और यहाँ पे राइट रोज करिएगा, write R O W S rows, और ब्रैकेट को ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। और किसमें लिखवाना है हमें, तो क्या दिया है नाम ऊपर डाटा, इसी में लिखवाना है ना, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा डाटा, बस काम हो गया। अब आपकी सीएसवी फ़ाइल बन जाएगी इतने से। लेकिन कई बार क्या होता है ना, हमें यह भी देखने की जरूरत पड़ती है कि हमारी सीएसवी फ़ाइल बनी है कि नहीं बनी है, ये कैसे पता चलेगा। तो लास्ट में आकर के यहाँ प्रिंट लिख दीजिएगा, यहाँ पर किनारे प्रिंट, ठीक है। तो यहाँ पर डबल कॉमा में लिख देने से ये पता चलेगा ना, ये जब प्रिंट हो जाएगा तो ये आपको पता लग जाएगा कि सीएसवी फ़ाइल बन गई है। तो सीएसवी फ़ाइल क्रिएटेड लिख दिया मैंने, तो इसका मतलब हुआ कि सीएसवी फ़ाइल बन गई। अब ये आपका छोटा सा कोड है, अब इसको चलाइए और इसको सेव करिए। तो यहाँ पे इसको चला दिया है, सेव तो ये ऑलरेडी है, और यहाँ पर आंसर डॉट पी पहले ही दिया हुआ था। तो यहाँ पर सीएसवी फ़ाइल क्रिएटेड आ गया है, यानी कि सीएसवी फ़ाइल बन गई। अब बनी है तो किस नाम से बनी है? बनी है तो फ़ाइल नेम के ही नाम से बनी होगी। सीएसवी फ़ाइल किस नाम से बनी होगी? ये फ़ाइल नेम में स्टोर हुआ है, बना है स्मॉल डॉट सीएसवी के नाम से। किस नाम से? स्मॉल डॉट सीएसवी। लेकिन कैसे पता स्मॉल डॉट सीएसवी? तो ये देखिए, ये हमारी फ़ाइल है आंसर डॉट पीवाई, इस पर डबल क्लिक करते हैं, एक बार फिर से क्लिक करते हैं और नीचे आते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल करिए, नीचे आइए, ये रहा हमारा, ये सैंपल है, ये स्कूल है, ये पहले से बने हुए हैं। ये देखिए स्मॉल डॉट सीएसवी, ये देख रहे हैं। और इस पे अगर आप डबल क्लिक करते हैं ना, तो ये देखिए ये आपकी सीएसवी फ़ाइल है। और अगर आप इसे नो, ये कॉमा ही के फॉर्मेट में मिलेगा, और जो हमने सीएसवी फ़ाइल बनाई थी वही सीएसवी फ़ाइल ये है, देख सकते हैं ना। अगर इसमें कुछ चेंजेस करते हैं, जैसे मान लीजिए नीचे एक नाम और बढ़ा देते हैं, आप कॉमा लगाया, यहाँ पर एंटर करके नीचे आए और यहाँ पर एक और नाम बढ़ा देते हैं, जैसे यहाँ पे लिख देते हैं रितेश, एक और नाम लिख दिया रितेश, और फिर कॉमा लगा देंगे, और इस पर डबल कॉमा लगाया है, देखिए ना, और यहाँ पे एज है 23 और क्लास है 12, तो ये ये देखिए ये ये हो गया। अब एक नाम तो बढ़ गया ना, फिर इसको एक बार चला देंगे, तो ये चला देंगे तो फिर वही चीज प्रिंट होगी। अब एक बार चेक करते हैं कि हमारी फ़ाइल रिफ्रेश हुई या नहीं हुई, ठीक है। तो यहाँ से एक बार रिफ्रेश पे भी क्लिक कर देंगे और स्मॉल डॉट सीएसवी ही नाम था, तो यहाँ पे देखिए ये रितेश भी इसमें अपडेट हो गया है, देख रहे हैं। तो इस तरीके से सीएसवी फ़ाइल तो बनाना बाएँ हाथ का खेल है, ठीक है। बस इन कोड्स का ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा आप फंसेंगे, यहाँ पर विथ ओपन लिखना है, फिर फ़ाइल का नेम आएगा, फिर राइट की परमिशन देनी है या रीड की देनी है वो देख लीजिएगा, फिर न्यू लाइन लिखना है आपको और इसको एक नाम दे देना है एज फ़ाइल, और यहाँ पे writer is equal to CSV dot writer और फिर फ़ाइल, क्योंकि यहाँ पर हमने फ़ाइल ही दिया है ना, इस वजह से हमने फ़ाइल दिया है यहाँ पर, ठीक है। और फिर डाटा ही के अंदर सेव किया है, तो आप जो नाम देंगे उसी के अंदर सेव करिएगा और फिर ये स्टेप लिख करके बस खत्म, सीएसवी फ़ाइल बन जाएगी आपकी, ठीक है। बहुत ईजी है।